जैन्द बच्चों इस समय आप लोग महमने शुट के योटूब चैनल से जुड़े हुए हैं और इस चैनल में मैं आप सब का स्वागत करता हूँ आज हम लोग क्लॉस टैन्थ मैथमेटिक्स हिंदे मेडियम एंसी अल्टी बुक के सेकंड चैप्टर बहुपद यानि पॉलिनॉमियल के लेक्चर फोर के साथ आज उपस्तित हुए हैं और आज हम लोग प्रसनावरी 2.3 पढ़ने जा रहे हैं प्रसनावरी 2.3 सुरू करें जिसके पहले मैं आपको बता दूँ कि महावने शूट के सभी न्यू बैज प्रारम हो गए हैं 9th, 10th, 11th, 12th, Science, Art, Commerce, Hindi, Medium, English, Medium यानि CVC Board के सभी क्लासे सुरू हो गए हैं और यहां पढ़ाने वाले जोस्तर लोग हैं ये वाराणसी की टॉप टीम यहां उपलब हैं पढ़ाने के लिए और हर सब्जेक्ट के विशसग्गे लोग हैं Physics, Chemistry, Math, Biology, Hindi, English, Social हर सब्जेक्ट के विशसग्गे लोग हैं इसलिए आप तत्काल माहमने स्चुट मेट भी सली लिजिए और चलिए अब हम प्रसनावली 2.3 शुरू करने जा रहे हैं प्रसनावली 2.3 में देखा जाए क्या करना है यहां पर question पहले instruction पढ़ा जाएंगा instruction दिया गया है बुक आप सभी लोग खोल ले हैं बिभाजन एल्गोरित्म का प्रयोग करके हम question number one आपको बताने जा रहे हैं देखे, प्रसुन संख्या हम एक आपको बताने जा रहे हैं, बिभाजन एल्गोरित्म का प्रयोग करके निम्न में पीयक्स को जीयक से भाग देने पर भागफल तथा सेस्फल घ्याद कीजिए, भागफल जिसको कोसंड करते हैं और सेस्फल जिसको रिमेंडर करते हैं, ये हम को ग्याद करना है, तो चले ज़रा ध्यान पुरुवक देखे हैं, फॉस्ट इसका क्वेस्टन नमबर वन का जो फॉस्ट पार्ट है, फॉस्ट पार्ट में देखें, पीयक्स की जो वैलू दी गई है, ये दिया गया है, एक्स क्योब माइनस थीयक्स इसक्वायर प्लस फा देखें, यहां जीयक्स की वैलू आपको दी गई है, और जीयक्स की वैलू आपको दी गई है, ये एक्स से इसक्वायर माइनस टू, तो अब हम जो है, पीयक्स को जीयक्स से भाग देंगे, और चलिए भाग दे करके देखते हैं कि वैलू क्या मिलती है, तो एक्स क्यूब माइनस 3x square प्लस 5x माइनस 3 हमें px को gx से भाग देना है gx की जो value है वो x square माइनस 2 है और चले हम भाग देते हैं यहाँ पर हम देखिए सबसे पहले x बार भाग ले जाएंगे भाग ले जाने का मतलब यह होता है न कि देखिए जीतनी बार हम भाग ले जाते हैं इस संख्या का इन दोनों संख्याओं में गुड़ा करके लिखते हैं और इस प्रकार हम भाग ले जाते हैं कि गुड़ा करें तो कम सकम पहला वाला जो टर्म है न पहला वाला टर्म कट जाए तो चलिए अगर x का हम x square में multiply करेंगे तो x cube हो जाएगा और फिर minus 2 में multiply करेंगे minus 2x हो जाएगा याद रखे रहेगा कि अगर x cube है तो x cube को x cube के नीचे square के नीचे square को x के नीचे x को constant के नीचे constant को लिखते हैं अब यहाँ पर minus करेंगे तो यह plus हो जाएगा यह cancel हो गया और फिर यह हो गया आपका minus 3x square और फिर देखे 5x plus 2x है यह हो जाएगा आपका 7x minus 3 अब हम देखें कितनी बार इसको divide करें minus 3 time divide करें क्योंकि पहला वाला जो term है जो पहला वाला पद है यह जरूर कटना चाहिए तो minus 3 से अगर हम divide कर देते हैं यह x square में तो देखें minus 3x square हो जाएगा और फिर minus 2 में multiply करेंगे तो minus into minus plus हो जाएगा और फिर 6 हो जाएगा अब यहाँ पर हम जो है minus करेंगे तो यह हो जाएगा plus और यह हो जाएगा minus यह cancel हो गया तो अब ही जो 7x है उतर जाएगा minus 3 और minus 6 यह हो जाएगा 9 अब ज़रा ध्यान परुवक देखें हैं आपसे भागफल पूछा जा रहा था तो भागफल जिसको हम Qx से प्रदर्शित करते हैं यह है यक्स minus 3 मिला है और फिर 6 फल जिसको हम remainder यानि Rx से प्रदर्शित करते हैं और यह 7 यक्स minus 9 हो जाएगा तो यह जो है भागफल और सेस्फल निकला और यह question number 1 का जो first part है first part complete हुआ clear हो गए आप सब को पुछना है किसी को चलिए आगे बढ़े हम तो अब जो है इसका second part भी बता देते हैं third part आप लोग करिएगा तो चलिए देखते हैं इसके second part में क्या दिया हुआ है देखें second part में PX की जो value दी गई है यहां PX is equal to आपको दिया हुआ है X to the power 4 minus 3X square plus 4X plus 5 यह PX की value आपको दिया हुआ है और इसके बाद अगर हम देखें तो GX की value आपको दी गई है और GX की value X square plus 1 minus X दिया हुआ है लेकिन इसको थोड़ा सा सही तरीके से हम लोगों को लिखना होगा तो सही तरीके से लिखेंगे तो X square इसके बाद X लिख लेंगे minus X हो जाएगा और फिर इसके बाद हम 1 लिख लेंगे अब हम PX को GX से divide करेंगे तो चलिए हम divide करते हैं तो यह है X to the power 4 minus 3X square plus 4X plus 5 और इसको हम divide करेंगे X square minus X plus 1 से तो यह बात हम लोगों को ध्यान में रखना चाहिए कि हम इतनी बार divide करेंगे न कि जो पहला term है कम से कम पहला term आपको मिल जाए एक बात और हम आपको बताते हैं कि देखिए यहाँ पर cube वाला जो term है नहीं है तो cube वाले term को हम लोग अपने मन से लिख देंगे लिख देंगे तो इसको solve करने में सुवधा हो जाएगे देखिए यहाँ plus 0X cube कर दे रहे है 0X cube कर दे रहे हैं इससे solve करने में हमको सुवधा हो जाएगी और फिर minus 3x square plus 4x plus हो जाएगा 5 चलिए अब हम divide कर रहे हैं और हम यहाँ divide कर रहे हैं x square बार तो अगर x square बार divide करें तो देखें x square का x square में divide करेंगे x to the power 4 हो जाएगा और इसके पाद minus x में multiply करेंगे minus x cube हो जाएगा और फिर one में कर देंगे तो यह हो जाएगा आपका x square अब इसके बाद ज़रा ध्यान परवक देखें फिर यह minus हो जाएगा यह plus हो जाएगा यह minus हो जाएगा x to the power 4 से x to the power 4 cancel हो गया अब यह हो गया आपका x cube यह minus 3x square और minus x square यह हो जाएगा minus 4x square और इसके बाद और जो आगे के टर्म है इनको भी हम कॉपी कर लेते हैं यह है 4x plus 5 अब इसके बाद देखा जाएगा कि कितनी बाद डिवीजन होगा देखी x cube लाना है तो अब हम yaks बार भाग ले जाएगे और yaks बार भाग ले जाएगे यak зр का multiply कर देंगे तो x cube हो जाएगा और यह माइनस हो जाएगा yaks square और 1 में multiply कर देंगे तो yaks हो जाएगा अब यहाँ पर देखें, sine change होगा, तो यह हो जाएगा, minus यह हो जाएगा, plus फिर यह हो जाएगा, minus, अब देखें, क्या हो जाएगा, x cube से x cube cancel हो गया, यह हुआ x square और minus 4x square, तो x square minus 4x square करेंगे, क्या मिलेगा, minus 3x square हो गया, अब इसके बाद देखें, 4x minus x, यह हो जाएगा, आपका 3x, और plus हो जाएगा 5, अब देखें, कितनी बार ले जाए आजाए, तो minus 3 time हम ले जाए, तो minus 3 से multiply करेंगे, तो देखें, क्या हो जाएगा, minus 3x square हो जाएगा, और फिर यह हो जाएगा, plus 3x, और यह हो जाएगा, आपका minus 3, solve करते हैं, फिर यहाँ पर minus करेंगे, तो यह plus हो जाएगा, यह minus हो जाएगा, plus, यह cancel, यह cancel, और फिर 5 plus 3 हो जाएगा, 8, तो अब जो है, यहाँ देखें, आप से भागफल, और फिर सेस्फल पूछा जा रहा था, तो भागफल को हम Qx से represent करते थे, क्योंकि भागफल को quotient करते हैं, और quotient Qx की जो value आई है, यह x square plus x minus 3, और इसके बाद सेस्फल, सेस्फल को हम reminder कहते हैं, और यह हो जाएगा, Rx, और इसकी value जो हमको मिली है, वो 8 मिली है, इस प्रकार से यह जो इसका second part है, second part salve होता है, अच्छा third part में हम थोड़ा सा hint आपको दे दे रहे हैं, third part में हम थोड़ा सा hint दे दे रहे हैं, देखिए third part में हम hint दे देंगे, आप लोग कर लेंगे, देखिए third part में आपको Px is equal to, third part को हम hint कर रहे हैं, यहाँ Px is equal to आपको दिया हुआ है, x to the power 4, x to the power 4, minus 5x plus 6, इसको पहले हम लोग सही तरीके से लिख लें, तो सही तरीके से लिखेंगे न, तो यह हो जाएगा, x to the power 4, plus 0x cube, plus 0x square, minus 5x plus 6 हो जाएगा, तो इसको थोड़ा सा सही तरीके से लिख लेंगे, तो आपको division करने में सुधा होगे, और फिर इसके बाद आपको gx की value जो दी गई है, देखें, gx की value आपको दी गई है, 2 minus x square, तो इसको सही तरीके से आप लिख लें, minus x square, plus 2, तो अब इसी से आप भाग देंगे, इसको करेंगे third वाले part को, चलिए third वाला part आप करिएगा, नहीं आएगा, तो फिर पूछिएगा, हम आपको आगे बता देंगे, अब हम लोग question number two को देखेंगे, question number two में क्या दिया है, पहले बहुपद से दोसरे बहुपद को भाग करके जाचिये, कि क्या प्रथम बहुपद, दुईतिय बहुपद का गुड़न खंड है, तो जानते हैं प्रथम बहुपद से दोसरे बहुपद में हम भाग देंगे अगर पूरा पूरा भाग चला जाएगा तो हम कहेंगे कि गुड़नखंड है और पूरा पूरा भाग नहीं जाएगा तो कह देंगे कि गुड़नखंड नहीं है अब देखिए दूसरे का जो first part आपको दिया है first part में आपको t square minus 3 दिया है ये पहला बहुपद है और दूसरा बहुपद जो दिया हुआ है आपका 2t to the power 4 और प्लस हो जाएगा 3t cube दिया हुआ है प्लस 3t cube और फिर जो है minus 2t square और minus आपको दिया हुआ है 90 और minus हो जाएगा 12 तो चलें आपसे प्रस्ण में यही काज आ रहा था कि पहले बहुपद से दूसरे बहुपद में भाग दिशे और भाग दे करके बताईए कि पहला बहुपद दूसरे बहुपद का गुड़न खंड है कि नहीं है तो चलिए अब हम यही पर भाग देने जा रहे हैं पहले बहुपद से दूसरे बहुपद में तो देखिए यहाँ पर 2t to the power 4 है तो हम इतनी बार ले जाए कि t square में गुड़ा करने पर पहला वाला पद मिल जाए तो अगर हम 2t square बार भाग ले जाएं 2t square बार तो देखिए 2t square का हम t square में multiply करेंगे तो 2t to the power 4 हो जाएगा और इसके बाद माइनस 3 में multiply करेंगे तो यह हो जाएगा माइनस 6t square हो जाएगा अब इसके बाद आप sin change करिए यानि माइनस करिए तो यह माइनस हो जाएगा और यह प्लस हो जाएगा यह cancel हो गया अब इसके बाद यहां आ गया 3t cube और देखिए 6t square माइनस 2t square है तो 6t square माइनस 2t square करेंगे तो यह हो जाएगा 4t square और इसके बाद फिर जो है यह माइनस 9t माइनस 12 हो जाएगा तो अब सरा ध्यान पुरुबग देखेंगे अब हम यहां पर भाग ले जाएंगे 3t bar भाग हम उतनी ही बार ले जाते हैं कि गुड़ा करें तो पहला term मिल जाए तो 3t से भाग ले जाएंगे तो 3t का हम यहां गुड़ा कर देंगे तो यह हो जाएगा 3t cube और फिर यहां पर माइनस 3 में multiply करेंगे तो यह हो जाएगा आपका माइनस 9t हो जाएगा चलिए माइनस कर दिया जाए तो माइनस करेंगे तो यह माइनस हो गया यह प्लस हो गया यह cancels हो गया अब आ जाएगा यहां पर 4t square माइनस 12 हो जाएगा अब देखा जाए कि कितनी बार हम भाग ले जाएं तो अगर हम 4 time भाग ले जाते हैं प्लस 4 time तो 4 time भाग ले जाएंगे तो देखिए 4 से यहां multiply करेंगे यह हो जाएगा 40 square और minus 4 का 3 में multiply कर देंगे तो यह हो जाएगा minus 12 तो यह minus हो गया, यह plus हो गया यह cancel हो गया, यह पूरा-पूरा विभाजित हो गया यहां पूरा-पूरा भाज चला गया तो जब पूरा-पूरा भाज चला जाएगा तो हम कह देंगे कि अतह पहला बहुपद दूसरे बहुपद का गुड़न खंड है यहां पर लिख देंगे कि अतह पहला बहुपद पहला बहुपद दूसरे बहुपद का बहुपद का गुड़न खंड है क्योंकि पूरा पूरा भाग चला गया है रिमेंडर जीरो हो गया है तो इस प्रकार question number two का जो first part था first part साल्व होता है second और third में से कोई एक बताएंगे ये समझ में आ गया आप लोगों को? पूछना है किसी को? चलिए अब जो है second और third में से कोई एक बताएंगे आप बताएंगे कि कोन बतादेंगे? चलिए third बतादेते हैं तो इसको अब हम erase करते हैं और चलिए देखते हैं इसके third part को second part करिएगा नहीं आएगा तो फिर पूछिएगा हम आप लोगों को बतादेंगे तो चलिए इसके हम third part को देखते हैं third part में दिया हुआ है देखें पहला जो बहुपद है वो x cube minus 3x x cube minus 3x plus 1 और फिर दूसरा बहुपद दिया हुआ है इसमें है yaks to the power 5 और फिर इसके बाद आप देखें तो यहाँ पर 4 वाला term नहीं दिया है तो 4 वाला term नहीं दिया है तो अपने मन से हम 0x to the power 4 यहाँ कर लेते हैं इसके बाद फिर देखें minus 4x cube है minus 4x cube और इसके बाद है plus x square और फिर दिया हुआ है plus 3x plus 1 दिया हुआ है चलें अब जो है हम भाग देने जा रहे हैं पहले वाले भुपद से दूसरे वाले भुपद में चलिए देखा जाए कि कितनी बार पहले भाग जाएगा तो यहाँ x cube है x to the power 5 चाहिए तो हम अगर x square बार देखिये उपर लिख रहे हैं को सेंड को भाग फल को हम उपर लिख रहे हैं तो x square का x cube में multiply करेंगे तो यह हो जाएगा x to the power 5 हो जाएगा और इसके बाद जो है यहाँ पर हम multiply करें x में तो minus 3x cube हो जाएगा minus 3x cube हो जाएगा और फिर 1 में multiply करेंगे तो x square होगा यह हो गया x square अब हम इसको स्वाल्व करते हैं तो देखे यह minus हो जाएगा यह plus हो जाएगा और यह भी minus हो जाएगा तो फिर x to the power 5 से यह cancel x square से x square cancel हो गया और इसके बाद देखें यह है 3x cube और minus है 4x cube तो 3x cube minus 4x cube करेंगे तो यह हो जाएगा minus x cube और इसके बाद यह हो जाएगा आपका 3x और plus हो जाएगा 1 देखें अब यहाँ पर हम minus 1 बार divide कर रहे हैं minus 1 बार तो minus 1 का इस सम में multiply हो जाएगा तो यह हो जाएगा minus x cube और फिर यह हो जाएगा plus 3x और फिर यहाँ हो जाएगा minus 1 चरिए अब हम घटाते हैं तो यह plus हो जाएगा यह minus हो जाएगा यह plus हो जाएगा यह cancel हो गया यह cancel हो गया तो प्रस्ण में आपसे यही कहा जा रहा था कि पहले बहुपद से दोसरे बहुपद में भाग दिजिए और जाच कीजिए कि पहला बहुपद दोसरे बहुपद का गोड़न खंड है की नहीं है यहाँ पर देख रहा है कि पूरा पूरा भाग नहीं जा रहा है दोसरे स्फल बच जा रहा है तो इस प्रकार हम कह सकते हैं यहाँ last में लिखतेंगे कि अत्व पहला बहुपद दोसरे बहुपद का गोड़न खंड नहीं है क्लियर हो गया यह इसको कर लीजिए गाई इसके बाद क्वेस्टन नमबर 3,4,5 हम लोग अगले लेक्चर में देख लेंगे लेक्चर 5 में और इस प्रकार यह जो चैप्टर 2 है यह सेकेंड चैप्टर आपका कम्प्लीट हो जाएगा और इस प्रकार हमें उमीद है कि आप सभी लोग को अच्छी तरह से यह क्वेस्टन समझ में आए होंगे आप लोगों को समझ में आ गए तो वीडियो जो लोग देख रहे हैं वीडियो को लाइक कर दें चैनल सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें बिल आइकन को प्रेस करें और अगर किसी प्रकार की कोई दिकत समझ में आते हैं तो कमेंट करके हमें बतावें और वीडियो को सेर करें लेकिन इसके साथ मैं फिर से आपको बता दे रहा हूँ कि महामना इंस्टूट के सभी नए बैश शुरू हो गए हैं 9th, 10th, 11th, 12th, Science, Art, Commerce, Hindi, Medium, English, Medium याने UP Board और CVSC Board के सभी क्लास से शुरू हो गए हैं इसलिए आप तक काल महामने शुट में एडमिसन ले लिजिए आप सभी दोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, जै हिंद, Thank you sir You're most welcome